लाइफ में कुछ चॉइसेस कर पाना थोड़ा डिफिकल्ट होता है, जैसे Microwave या फिर otg में से एक अपने घर के लिए चुन पाना थोड़ा डिफिकल्ट टास्क था। आज के बाद नहीं होगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको Microwave और otg के बीच में एक कंपैरिजन करके दिखाऊंगा और उसके बाद आपको बेस्ट OTGs बताऊंगा जो आप इस समय खरीद सकते हैं India में। हेलो दोस्तों, welcome to my channel vmone। मेरा नाम है विनीत और आज मैं आपको बताने जा रहा हूं बेस्ट OTGs जो आप खरीद सकते हैं 2022 में India में। अपने घर के लिए करेक्ट अप्लायंस चुनने के लिए सही डिसीजन ले पाना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, लेकिन मैं आपकी मदद कर सकता हूं। अगर आप इस वीडियो को पूरा बिना स्किप करे एंड तक देखेंगे तो आपको वो डिसीजन लेने में बहुत मदद होगी, ये मेरी गारंटी है। और आप अपने घर के लिए या तो Microwave या फिर एक सही otg चुन पाएंगे, क्योंकि OTGs बताने से पहले मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताऊंगा जिन्हें आपने बहुत ध्यान से सुनना है और उसके बाद आप एक सही फैसला ले पाएंगे, गारंटीड। तो सबसे पहले मैं आपको माइक्रोवेव्स और otg के बीच में ब्रीफ में डिफरेंसेस बताता हूं, जिससे आपको फैसला लेने में बहुत मदद होगी। हीटिंग के लिए Microwave के अंदर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का यूज होता है, जबकि otg इलेक्ट्रिक कॉइल्स पे काम करता है। हीट डिस्ट्रीब्यूशन Microwave में बहुत इवन होती है, लेकिन otg में उतनी इवन नहीं होती। Microwave थोड़ी सी ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी यूज करता है, लेकिन otg थोड़ी कम। Microwave के अंदर ऑटोमेटिक टेम्परेचर होता है, उसे आप कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन otg में ऐसा नहीं होता। टेम्परेचर को आप पूरी तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं एक otg में। एक Microwave बेस्ट होता है बेकिंग या फिर डीफ्रॉस्टिंग के लिए, जबकि एक otg के अंदर आप बेकिंग, ग्रिलिंग, टोस्टिंग या फिर रोटिसरी का यूज कर सकते हैं। I know आप में से कुछ लोग कहेंगे कि हम टोस्टिंग, ग्रिलिंग या फिर रोटिसरी का यूज अपने Microwave के अंदर भी करते हैं, लेकिन ट्रस्ट मी, अगर आप otg use करेंगे तो उसके बाद Microwave की रोटिसरी या फिर टोस्टिंग या फिर ग्रिलिंग को भूल जाएंगे, and I guarantee you on that. एक Microwave कन्वेक्शन और एग्जॉस्ट फैन का यूज करता है खाने को कुक करने के लिए, जबकि otg में ऐसा नहीं होता। उसमें सिर्फ एक हीटिंग एलिमेंट का यूज होता है और उससे खाने को कुक किया जाता है। And last but not the least, आप Microwave में ग्लास और सेरेमिक के बर्तनों का यूज कर सकते हैं, जबकि आप otg के अंदर ग्लास, एल्यूमिनियम, स्टील या फिर बहुत हैवी सेरेमिक जो कि otg सेफ है, उनके बर्तनों का यूज कर सकते हैं और अपने खाने को प्रिपेयर कर सकते हैं। शायद आप में से ज्यादातर लोग अब तक डिसाइड कर चुके होंगे कि उनको Microwave चाहिए या फिर otg अपने घर के लिए, और अगर आपको अभी भी कंफ्यूजन है तो आपको अब आने वाले पॉइंट्स बहुत ज्यादा मदद करने वाले हैं, क्योंकि इसमें मैं आपको otg कैसे यूज करा जाता है और उनमें क्या प्रोज एंड कॉन्स होते हैं ये बताने वाला हूं।
उनको सुनने के बाद आप एग्जैक्टली जान पाएंगे कि otg खरीदने पे आपको क्या मिलने वाला है। सबसे पहले कैपेसिटी की बात करते हैं। अगर आपके घर में दो या तीन मेंबर्स हैं तो आपको 20 लीटर तक का अवन लेना चाहिए, यानी otg लेना चाहिए। मेरी रिकमेंडेशन मानिए, आप 20 लीटर का otg मत खरीदिए, बहुत छोटा होता है और उसमें आप बहुत छोटे-छोटे केक्स बना पाएंगे अगर आप इसको बनाने के शौकीन हैं। अगर आपके घर में चार से पांच मेंबर्स हैं तो आप 25 से 30 लीटर का otg लेंगे तो वो सफिशिएंट होगा। लेकिन अगर आप खाने को प्यार करते हैं, अगर आपको तरह-तरह की डिशेस बनाने का, बेक करने का, टोस्ट करने का, ग्रिल करने का शौक है, तो आपको एक 30 लीटर से ऊपर यानी अप्रॉक्सीमेटली 40 लीटर का otg लेना चाहिए। मेंबर चाहे कितने भी हों, खाने का प्यार तो सभी को हो सकता है। एक सस्ते otg को खरीदने से आपको एक प्रॉब्लम होती है, उसमें पावर बहुत कम होती है, कोई 1000 वॉट, कोई 1200 वॉट। इससे एक प्रॉब्लम है, अगर किसी खाने को कुक करने के लिए आपको ज्यादा टेम्परेचर की जरूरत है तो वो otg उस टेम्परेचर पे पहुंचने के लिए बहुत ज्यादा टाइम लगाएगा और खाने को बनने में बहुत ज्यादा टाइम लगेगा और कई बार वो खाना या तो जल जाएगा या फिर अनइवन तरीके से कुक होगा। इसीलिए एक सही otg खरीदना बहुत ज्यादा जरूरी है। उसके अंदर सही पावर होनी चाहिए और वो सही वॉट पे सही पावर डिलीवरी कर रहा है कि नहीं उसका भी आपको पता होना चाहिए। बट आपको ये सब करने की जरूरत नहीं है, मैंने ये सब काम कर लिया है और जितने भी OTGs मैं आपको रेकमेंड करूंगा वो सारे बिल्कुल सही होंगे और सही पावर डिलीवरी के साथ आएंगे। हर अवन या फिर otg को यूज करने से पहले या फिर उसमें खाना रखने से पहले, चाहे कुकिंग, चाहे बेकिंग, चाहे टोस्टिंग, उसके लिए आपको उसे प्री हीट करना ही पड़ेगा। अगर आप प्री हीट नहीं करते तो फिर नरम नरम पिज्जा या फिर नरम नरम कुकीज खाने के लिए तैयार रहिए। प्री हीट करने से ही आप क्रिस्पी पिज्जाज और क्रिस्पी कुकीज बना पाएंगे, इस बात का आपको ख्याल रखना है। अगर आप otg खरीदने वाले हैं तो आप उसमें बेकेबल ग्लास, यानी आप ऐसे ग्लास के बर्तन जो कि otg सेफ हैं उन्हें यूज कर सकते हैं। उसमें स्टील, एल्यूमिनियम और यहां तक कि सेरामिक के बर्तनों को भी यूज करा जा सकता है, लेकिन सेरामिक भी otg सेफ होना चाहिए। मेक श्योर जब आप कोई भी खाना उसमें रखें तो उसे प्रॉपर ग्रीसिंग यानी थोड़ा ऑयल, घी, कोई भी चीज लगा दें तो वो बहुत सही तरीके से कुक होगा। प्लास्टिक के बर्तनों को otg से बहुत ज्यादा दूर रखें, कोई भी प्लास्टिक का बर्तन otg सेफ नहीं होता। किसी भी otg को जब आप यूज करेंगे तो उसकी आउटर बॉडी थोड़ी हीट प्रोड्यूस करेगी, कभी थोड़ी कभी थोड़ी ज्यादा, और उसमें से क्लिक साउंड भी आएगी, टिक टिक टाइप की साउंड।
And that is completely okay. आपका otg बिल्कुल सही तरीके से काम कर रहा है और ये फंक्शन बिल्कुल नॉर्मल है। किसी भी otg को खरीदने से पहले आपको उस ब्रांड की कस्टमर सर्विस को जरूर चेक करना चाहिए, क्योंकि अगर आपका otg खराब हुआ तो आपके घर के पास वाला टेक्नीशियन उसे ठीक नहीं कर पाएगा। यही हमने किया। जितने भी OTGs मैं आपको इस वीडियो में रेकमेंड आगे करने जा रहा हूं, उनके कस्टमर केयर नंबर पे हमने कॉल किया और सभी कस्टमर केयर नंबर्स पे हमने कॉमन तीन प्रॉब्लम्स बताई। उन तीन प्रॉब्लम्स को हमने अलग-अलग लोकेशन से कॉल करके सेम प्रॉब्लम्स को पूछा और उसके बाद जो हमें जवाब मिला उसके बेसिस पे हम आपको कस्टमर सर्विस की रेटिंग देंगे इस वीडियो में आगे। अब मैं आपको बताता हूं बेस्ट OTGs जो आप खरीद सकते हैं 2022 में, लेकिन उससे पहले आपको एक और बात बताता हूं। अगर आपने ये डिसाइड किया है कि आपको Microwave खरीदना है, otg नहीं, तो यहां पे आपको एक कार्ड देखने को मिलेगा और उसमें मेरा Microwave का ऐसा ही वीडियो आपको देखने को मिलेगा। उसमें वो सारी डिटेल्स हैं जो आपको एक Microwave खरीदने से पहले जाननी चाहिए। उस वीडियो को जरूर देखिएगा। और दोस्तों, जितने भी प्रोडक्ट्स मैं आपको अब रेकमेंड करने वाला हूं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई vmone recommended microwave and OTG list या फिर vmone recommended kitchen appliance list के अंदर देखने को मिलेंगे। वो सारे मॉडल्स उसके अंदर हैं जो मैं रेकमेंड करता हूं और उसमें एक भी वो मॉडल नहीं मिलेगा जिसे मैं रेकमेंड नहीं करता। उस लिस्ट को डाउनलोड करके जरूर चेक करिएगा। Best OTGs in India 2022 की मेरी लिस्ट में नंबर 5 पे आता है मॉर्फी रिचर्ड्स का 28 लीटर का otg, जो कि 1600 वाट की पावर के साथ आता है। इस otg के अंदर आपको स्टेनलेस स्टील बॉडी मिलती है और एक बहुत अच्छा फंक्शन जिसे कहा जाता है स्टे ऑन फंक्शन, वो भी मिलता है। इस फंक्शन में होता यह है कि अगर आप किसी खाने को 2 घंटे तक गर्म रखना चाहते हैं तो वो आप इसमें स्टे ऑन फंक्शन की मदद से कर सकते हैं। मॉर्फी रिचर्ड्स के इस मॉडल के अंदर आपको मोटराइज्ड रोटिसरी मिलती है और यह मॉडल गैल्वेनाइज्ड और रस्ट प्रूफ इनर चेंबर के साथ आता है और इसमें आपको टाइमर फंक्शन भी देखने को मिलेगा। इसे खरीदने पे आपको बॉक्स में ये सब एक्सेसरीज देखने को मिलेंगी। और मॉर्फी रिचर्ड्स के इस कस्टमर केयर नंबर पे जब हमने कॉल किया तो अलग-अलग कॉल करने पे हमारा फीडबैक है गुड। मॉर्फी रिचर्ड्स के इस otg मॉडल को आप इस समय खरीद सकते हैं एट थाउजेंड रुपीज का और ब्रांड आपको इस पे 2 इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी देता है। लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, लेकिन उन्हें चेक करने से पहले जरा प्रोज एंड कॉन्स पे बात करें। ये मॉडल अच्छा है, सभी टाइप के यूजफुल फीचर्स के साथ भी आता है, लेकिन एक प्रॉब्लम है जो मुझे लगी, इसके अंदर आपको कन्वेक्शन मोड नहीं मिलता। कन्वेक्शन मोड क्या होता है? कन्वेक्शन मोड में आपको otg के अंदर भी एक फैन लगा हुआ मिलता है। उस फैन के ऑन होने से पूरे otg के अंदर जो भी आप खाना बना रहे हैं, बेक कर रहे हैं, रोस्ट कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो उससे हीट जो है इवनली डिस्ट्रीब्यूट होती है।
उससे खाना थोड़ी जल्दी बनता है और ये एक कन्वीनियंट फीचर है और otg को Microwave जैसी एबिलिटी देता है, वो फंक्शन इसमें नहीं है। और इसके अंदर इनर चेंबर के अंदर लाइट भी नहीं है। ये दो कॉन्स मुझे लगे, और अगर आपके लिए ये कॉन नहीं है तो अब जाइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हैं, देर किस बात की है। Best OTGs in India 2022 की मेरी लिस्ट में नंबर 4 पे आता है बजाज मैजेस्टी 28 लीटर, लेकिन इसके अंदर पावर दी गई है 1800 वॉट. इस otg के अंदर बजाज ने यूज करी है स्टेनलेस स्टील बॉडी और ये otg कन्वेक्शन टेक्नोलॉजी के साथ आता है, यानी इसके अंदर आपको एक छोटा सा फैन लगा हुआ मिलेगा जो हीटिंग के दौरान काफी मदद करेगा। इस otg के अंदर आपको एक अच्छा फीचर और मिलेगा, वो है स्टे ऑन फंक्शन। जैसे मैंने आपको पहले समझाया था कि स्टे ऑन फंक्शन में खाने को आप लंबे टाइम तक गर्म रख सकते हैं, वो आप बजाज otg में भी कर पाएंगे 60 मिनट्स तक। इस otg के अंदर आपको मोटराइज्ड रोटिसरी देखने को मिलती है एंड नीडलेस टू से ये otg भी टाइमर के साथ आता है। बजाज के इस otg को खरीदने पे आपको बॉक्स में ये सब एक्सेसरीज देखने को मिलेंगी और कस्टमर केयर के इस नंबर पे कॉल करने पे हमारा रिव्यू रहा गुड। 2 इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी बजाज की तरफ से और 7700 रुपीस प्राइस इस समय इस बजाज otg का, और वही सेम कैपेसिटी जो आपको मॉर्फी रिचर्ड्स के 28 लीटर मॉडल के अंदर देखने को मिली। तो इसके प्रोज एंड कॉन्स क्या हैं? इसके प्रोज एंड कॉन्स की बात करें तो आपको बहुत अच्छी कैपेसिटी 28 लीटर देखने को मिलती है। अगर आप 2 या 3 फैमिली मेंबर्स हैं तो ये बहुत ही अच्छा कन्वेक्शन otg आपके लिए है। कन्वेक्शन एक बहुत अच्छा प्रो है इसका, और इसके अंदर आपको जो एक्सेसरीज मिल रही हैं वो भी काफी ज्यादा हैं दूसरे OTGs से। But there is one small con, इस otg के अंदर चेंबर लाइट नहीं है। सिर्फ यही प्रॉब्लम लगी मुझे, अदरवाइज इसके अंदर कोई भी कॉन नहीं है। और अगर आपके लिए ये छोटा सा कॉन ज्यादा डिस्टर्बिंग नहीं है तो इसके लिंक्स दिए हैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। 7700 रुपीज इज द प्राइस और ये प्राइस बहुत शानदार है, जरूर चेक करिए इसे। OTGs तो आप देख ही रहे हैं, लेकिन एक और चीज आपको बताता हूं। आप कोई भी अप्लायंस अमेजॉन या फ्लिपकार्ट से खरीदते हैं तो आपको एक्सटेंडेड वारंटी खरीदने का भी एक ऑप्शन मिलता है। जानते हैं वो एक्सटेंडेड वारंटी नहीं होती, एक तरीके की इंश्योरेंस होती है जो आप अपनी अप्लायंस की खरीद रहे होते हैं। आप में से कई लोग मुझसे बहुत बार सवाल पूछते हैं कि कौन सी एक्सटेंडेड वारंटी खरीदी जाए, तो मैं आपको उसका जवाब आज वीडियो में ही देता हूं। आप गो वारंटी की एक्सटेंडेड वारंटी खरीदिए, वो प्लान सबसे अच्छे हैं और वो प्लान्स मैं पूरे तरीके से रेकमेंड करता हूं। मैं आपको कोई अफिलिएट लिंक नहीं दे रहा, आप कहीं से भी गो वारंटी के एक्सटेंडेड प्लान्स लीजिए और वो आपको जहां सस्ते मिले वहां से खरीदिए।
Best OTGs in India 2022 की मेरी लिस्ट में नंबर थ्री पे आने वाला otg है बोरोसिल का 30 लीटर मॉडल, जो कि 1500 वाट की पावर के साथ आता है। इस otg के अंदर आपको स्टील एलॉय बॉडी मिलेगी, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। स्टील एलॉय में और भी ज्यादा आपको स्टर्डी बॉडी देखने को मिलेगी इस otg में। ये मॉडल सिक्स स्टेज हीटिंग के साथ आता है, जो कि अपने आप में एक अच्छी चीज है, क्योंकि अलग-अलग खाने के लिए आपको अलग-अलग हीटिंग की जरूरत होती है और वो ये मॉडल आपको दे सकता है। ऑब्वियसली इसके अंदर आपको एडजस्टेबल टेम्परेचर का कंट्रोल भी मिलता है और ये कन्वेक्शन टेक्नोलॉजी के साथ आने वाला otg है विद 360 डिग्री हीट सर्कुलेशन। इस otg में भी आपको मोटराइज्ड रोटिसरी देखने को मिलती है और साथ में स्टे ऑन फंक्शन भी देखने को मिलता है, जिसका मतलब मैंने आपको पहले समझाया था। एक और अच्छी बात इसमें है कि आपको इसमें चेंबर लाइट देखने को मिलती है। बोरोसिल के इस otg को खरीदने पे आपको ये एक्सेसरीज साथ में देखने को मिलेंगी और बोरोसिल के कस्टमर केयर के इस नंबर पे कॉल करने पे हमारा रिव्यू रहा गुड। टू इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी के साथ बोरोसिल का ये otg आपको इस समय मिल सकता है सेवन थाउजेंड थ्री हंड्रेड रुपीस का, और मैंने इसके लिंक्स भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, लेकिन प्रोज एंड कॉन्स सुन लीजिए उसके बाद जाइएगा, क्योंकि ये otg काफी अच्छा है थर्टी लीटर कैपेसिटी के साथ। एक तो इसकी कैपेसिटी अच्छी है, ट्वेंटी एट से थर्टी लीटर में चाहे दो लीटर का फर्क हो, लेकिन स्पेस में बहुत सिग्निफिकेंट एडवांटेज आपको देखने को मिलेगी and that is a very good thing. अगर आपको थोड़ी सी चौड़ी डिशेस, यानी आपके बर्तन थोड़े से भी चौड़े हैं, तो वो आराम से अंदर आएंगे and that is very very good. इस otg के अंदर आपको सभी टाइप के फंक्शंस देखने को मिलेंगे, कन्वेक्शन मोड भी देखने को मिलेगा, that is very very good pro of this otg। But एक छोटा सा कॉन जो मुझे लगा वो ये है कि इसकी पावर कॉर्ड थोड़ी सी शॉर्ट है, वन मीटर भी मुझे पूरी नहीं लगी। ऑब्वियसली मेरे पास मेजरिंग टेप नहीं था इसको टेस्ट करते समय, लेकिन मेरे हिसाब से ये वन पॉइंट टू मीटर्स होनी चाहिए थी, जो कि नॉर्मल है सब में होना। अदरवाइज और कोई कॉन मुझे इस otg में लगा नहीं। अगर आपको भी नहीं लग रहा तो इस otg के लिंक्स मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं। Seven thousand three hundred price is very very good and decent price for a thirty litre otg। Best OTGs in India की 2022 की मेरी लिस्ट में नंबर टू पे आने वाला otg है अगारो का ग्रैंड 40 लीटर्स और ये आता है 1500 वाट की पावर के साथ। ये otg मैंने खरीदा है अपने घर के लिए और इसमें आपको स्टेनलेस स्टील बॉडी देखने को मिलती है विद सिक्स हीटिंग मोड्स। ये भी कन्वेक्शन टेक्नोलॉजी के साथ आने वाला otg है और इसमें आपको एडजस्टेबल टेम्परेचर का कंट्रोल भी देखने को मिलता है, which is a good thing.
सभी OTGs की तरह इसमें भी आपको मोटराइज्ड रोटिसरी देखने को मिलती है, लेकिन और एक अच्छी बात यह है कि इसमें heat resistant tempered glass window का यूज करा गया है, जो कि एक बहुत शानदार चीज है। अगारो के इस मॉडल के अंदर आपको चेंबर लाइट भी देखने को मिलेगी और टाइमर फंक्शन भी देखने को मिलेगा। मुझे बॉक्स में इस otg के साथ ये सब एक्सेसरीज देखने को मिली, और क्योंकि ये otg मैंने खुद खरीदना था अपने सेल्फ यूज के लिए, तो अगारो के कस्टमर केयर नंबर पे मैंने खुद फोन किया पांच बार अलग-अलग लोकेशंस और अलग-अलग प्रॉब्लम्स के साथ। और सबसे कॉमन प्रॉब्लम जो किसी भी otg के अंदर होती है वो है इनर चेंबर की लाइट खराब होने की या फिर फैन खराब होने की, और उसके अंदर इस कंपनी की कस्टमर केयर का जवाब था बहुत सेटिस्फैक्ट्री, इसलिए हम इसे रेट करेंगे गुड। 40 लीटर के इस otg को आप इस समय खरीद पाएंगे 6800 रुपीस का, और एग्जैक्टली यही मेन अट्रैक्शन थी मेरे लिए इस otg को खरीदने की अपने यूज के लिए। आप भी प्रोज एंड कॉन सुन लीजिए और उसके बाद सही फैसला करिए। इस otg के अंदर आपको जो साइज मिलता है that is simply amazing, 40 litre. अगर आप खाने के शौकीन हैं कुछ मेरी तरह, तो आपको यही otg लेना चाहिए जो इतने अच्छे साइज का आता है, या फिर आप कोई भी और otg ले सकते हैं, बट साइज थोड़ा बड़ा लीजिए क्योंकि आप उसमें पिज्जाज, केक्स कुछ भी बना सकते हैं जिसमें आपको थोड़े ज्यादा साइज की जरूरत है। And that is what I told you in the points. इस otg के अंदर अगर हम बात करें तो आपको सभी टाइप के फीचर्स देखने को मिलते हैं और सभी जरूरी चीजें हैं सिवाय दो चीजों के जो मुझे डिस्टर्ब कर रही थी इस otg को खरीदने से पहले। वन, इसकी पावर कॉर्ड थोड़ी सी शॉर्ट है, दैट इज 1 मीटर। 1.2 या 1.5 मीटर होती तो ये बहुत अच्छा होता। और दूसरी, इसमें आपको सिर्फ 1 ईयर की कॉम्प्रेहेंसिव वारंटी मिलती है, बाकी सब ब्रांड्स 2 साल की कॉम्प्रेहेंसिव वारंटी देते हैं। बट ये मेरे लिए कौन नहीं बना और मैंने इस otg को अपने लिए खरीदा। आप देखिए, आप खुद डिसाइड करिए कि आपके लिए ये otg सही है या नहीं। अगर सही है तो इसके लिंक्स आपको पता है कहां है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी और मेरी Microwave एंड otg लिस्ट में भी, जरूर चेक करिए इसे। ये याद रखिएगा दोस्तों, जो भी मॉडल्स मैंने आपको अभी तक रेकमेंड करे हैं और जो मॉडल्स मैं आपको आगे रेकमेंड करने वाला हूं, इन सभी के अंदर कुछ साइजेस अलग भी अवेलेबल हैं जिन्हें मैं रेकमेंड करता भी हूं और कुछ मॉडल्स के कुछ साइजेस को रेकमेंड नहीं करता। उनको जानने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में vmone recommended microwave और otg लिस्ट मिलेगी या फिर किचन अप्लायंस लिस्ट मिलेगी, उसे चेक करिए, आपको एग्जैक्टली पता चलेगा कि मैं कौन से मॉडल का कौन सा साइज रेकमेंड नहीं करता और कौन सा करता हूं।
Best OTG in India 2022 की मेरी लिस्ट में नंबर वन पे टॉप करता है फिलिप्स का 36 लीटर मॉडल, जो कि 2000 वॉट की पावर के साथ आता है। इस otg के अंदर आपको कोल्ड रोल्ड स्टील बॉडी मिलती है और कोल्ड रोल्ड स्टील का मतलब यह होता है कि इस otg को शेप देते समय स्टील को गर्म नहीं करा गया। ये एक अच्छी चीज है और थोड़ी सी स्टर्डीनेस लाती है इस बॉडी के अंदर। इस otg के अंदर आपको सेवन लेवल ब्राउनिंग देखने को मिलती है, यानी आप एक तरीके से कह सकते हैं कि आपको सात तरीके के हीटिंग मोड्स देखने को मिलते हैं। ये otg कन्वेक्शन टेक्नोलॉजी के साथ आता है और इसमें आपको एडजस्टेबल टेम्परेचर का भी फीचर दिया गया है, जो कि हर otg के अंदर होता ही है। इस otg के अंदर आपको मोटराइज्ड रोटिसरी देखने को मिलती है और वन टच प्रीसेट मेन्यू भी देखने को मिलता है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है क्योंकि इसके अंदर आपको डिजिटल डिस्प्ले देखने को मिलेगा, which is one of its kind. Needless to say कि इस otg के अंदर भी आपको टाइमर फंक्शन देखने को मिलेगा। फिलिप्स otg को खरीदने पे आपको बॉक्स में ये सब एक्सेसरीज देखने को मिलेंगी और फिलिप्स के कस्टमर केयर नंबर पे जब हमने फोन किया तो हमारा रिव्यू इस पे रहा एवरेज, और वो एवरेज इसलिए रहा क्योंकि फिलिप्स के कस्टमर केयर का कहना है कि अगर आपकी लोकेशन फिलिप्स के सर्विस सेंटर से थोड़ी ज्यादा दूर है तो वो सिर्फ आधे रास्ते तक आपको कस्टमर सपोर्ट देंगे। यानी अगर आपके otg का लेट्स से इनर चेंबर का बल्ब खराब हो गया तो वो बल्ब को डिलीवर करने 50 किलोमीटर्स तक आएंगे, लेकिन रिमेनिंग 50 किलोमीटर्स आपको खुद आना पड़ेगा if you are living in let's say a tier two और टीयर थ्री टाउन। और ये बहुत सेटिस्फैक्शन वाली बहुत अच्छी कस्टमर केयर मैं नहीं कहूंगा, इसीलिए मैंने इसको रेट किया एवरेज। टू इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी के साथ फिलिप्स का ये otg आप इस समय खरीद पाएंगे नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड रुपीस का। ये प्राइस थोड़ा सा ज्यादा है, लेकिन considering the brand and the features that you are getting, ये बहुत शानदार otg है। अब हम इसके प्रोज एंड कॉन्स की बात करते हैं। सभी टाइप के फीचर्स आपको इस otg के अंदर देखने को मिलेंगे, कन्वेक्शन मोड, रोटिसरी, एवरीथिंग। आपको बहुत अच्छी चीज जो इसके अंदर देखने को मिलेगी वो है डिजिटल डिस्प्ले, जो वन ऑफ इट्स काइंड मैंने कहा क्योंकि ऐसा डिस्प्ले आपको किसी और otg के अंदर देखने को नहीं मिलेगा। बट यही इसका एक कॉन भी है क्योंकि जो इसके बटन्स हैं, जो लिट बटन्स हैं, यानी जिनमें लाइट जलती है, वो थोड़े से फ्लिम्जी लगे और मुझे ऐसा लगा कि शायद वो जल्दी खराब हो सकते हैं, ऐसा मेरा मानना है। But this otg is very very good. Customer support की जहां तक बात है, अगर आप टीयर वन या फिर मेट्रो सिटीज के अंदर रहते हैं then I don't think so there is any problem. 36 litre के इस otg को मैं पूरी तरह से रेकमेंड करता हूं और इसके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं। This is according to me the best OTG that you can buy.
दोस्तों, जिन भी OTGs को मैंने आपको इस वीडियो के अंदर रेकमेंड किया, उनके अंदर कई ऐसे मॉडल्स हैं जिन्हें मैं रेकमेंड करता हूं, लेकिन कई ऐसे भी हैं जिन्हें मैं बिल्कुल भी रेकमेंड नहीं करता क्योंकि मेरी टेस्टिंग के दौरान वो सही नहीं उतरे। उनको चेक करने का सिर्फ एक तरीका है, मेरी Microwave और otg लिस्ट को या फिर किचन अप्लायंस लिस्ट को डाउनलोड करने के बाद आप उन मॉडल्स को चेक कर सकते हैं। उन लिस्ट में आपको मेरे टेस्टेड चेक्ड सभी मॉडल्स मिलेंगे जिन्हें मैं पूरे तरीके से रेकमेंड करता हूं, लेकिन एक भी वो मॉडल नहीं मिलेगा जिसे मैं रेकमेंड नहीं करता। उसे जरूर चेक करिएगा। उन सब में आपको मेरे अफिलिएट लिंक्स मिलेंगे। उनसे यूज करने पे आपका प्राइस तो सेम रहेगा, जरा सा भी चेंज नहीं होगा, लेकिन इस चैनल की फाइनेंशियली हेल्प होगी जिससे हम इस टाइप का कंटेंट आपके लिए बना पाते हैं, प्रोडक्ट्स को खरीद पाते हैं, उन्हें टेस्ट कर पाते हैं, उन्हें चेक कर पाते हैं और तब आपके लिए ऐसा कंटेंट ला पाते हैं कई महीनों की रिसर्च के बाद। अगर आपको ये हमारा काम पसंद आया हो तो लाइक करिएगा इस वीडियो को और बताइएगा जरूर कमेंट सेक्शन में कि आपको कैसा लगा ये वीडियो। और अगर आपका कोई सवाल है जो आप डायरेक्टली मुझसे पूछना चाहते हैं तो लिख दीजिए कमेंट सेक्शन में, मैं आपका जवाब दूंगा जरूर। और अगर आप सोशल मीडिया पे मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो डीएम करिए मुझे, आपका जवाब आपको 48 आवर्स के अंदर 100% मिलेगा। और मैं आपको मिल रहा हूं अपने नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्दी। एंड बाय द वे, आपको ये दो वीडियोस बहुत ज्यादा पसंद आने वाले हैं, इनको जरूर चेक करिएगा।